हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को हमारा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करना चाहते हैं ड्रग फॉर रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर यानी ड्रग फॉर कफ। श्वसन तंत्र से रिलेटेड जो डिसऑर्डर होती है, जो बीमारी होती है, उसमें एक बीमारी है कफ का होना, खांसी का होना। उसके ऊपर, उसके नेक्स्ट वीडियो के ऊपर पिछली वीडियो में हमने आपके साथ डिस्कस किया था ड्रग फॉर कफ, ठीक ना। कफ सिरप के ऊपर कि कफ सिरप का कंपोजिशन क्या होता है, कौन कौन सा अलग अलग इंग्रेडिएंट उसमें मिला होता है। जैसे एक्सपेक्टोरेंट क्लास का एम्ब्रोक्सोल मिला होता है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, क्लोरामफेनिकॉल, ऐसे एंटी एलर्जिक भी बहुत सारे हैं ड्रग्स, साल्ब्यूटामोल वगैरह मिक्स होते हैं, उस चीज़ के ऊपर डिस्कस किया था। और साथ ही कफ के टाइप के ऊपर डिस्कस किया था कि कफ के कितने टाइप होते हैं और कौन से टाइप में कौन कौन सा दवा देना ज़्यादा ज़रूरी है। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो उसे भी एक बार आप ज़रूर देखें। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ कफ के ट्रीटमेंट में जो अलग अलग इंडिविजुअल क्लासेस के ड्रग्स होते हैं, अलग अलग ग्रुप के जो ड्रग्स यूज किए जाते हैं उसके ऊपर। जैसे जो फर्स्ट क्लास के जो ड्रग्स यूज किया जाता है कफ में वो है pharyngeal demulcent. जो नेक्स्ट क्लास है वो है एक्सपेक्टोरेंट, इस क्लास का बहुत सारा salt यूज किया जाता है। इसी तरह नेक्स्ट जो तीसरा क्लास है इसका वो है एंटी टिश्यू, ठीक ना। और जो नेक्स्ट है वो है एडजुवेंट एंटी टिश्यू। तो चलिए देखते हैं ये pharyngeal demulcent क्या है और इसके अंदर कौन कौन सा इंग्रेडिएंट है, कौन कौन सा salt यूज किया जाता है। साथ ही एक्सपेक्टोरेंट एंटी टिश्यू और एडजुवेंट एंटी टिश्यू यानी ब्रोंकोडायलेटर, इस सारे के इंडिविजुअल ग्रुप्स और salt के ऊपर डिस्कस करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को टिक करें ताकि फार्मेसी से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो आप तक पहुंच सके। pharyngeal demulcent जो कि फर्स्ट क्लास का ड्रग है, कफ सिरप में यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो pharyngeal demulcent है ये एक एजेंट होता है, ठीक ना, जो कि हमारे फॉर्म करता है, जिसको बेसिकली यूज किया गया है soothing film over mucous membrane. हमारा जो गला होता है, गला ये थोड़े फेरिंगल ओसोफाइगस आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या करता है, ये एक लेयर बना लेता है, म्यूकस मेम्ब्रेन होता है इस पे, इस पे एक थिक लेयर बना लेता है मोटा सा, ठीक है ना। और माइनर पेन से भी रिलीफ दिलाता है हमको, मतलब हल्का फुल्का जो पेन होता है खांसी की वजह से गले में, उससे रिलीफ दिलाता है इस क्लास का pharyngeal demulcent क्लास का जो ड्रग्स होता है। और इन्फ्लामेशन को कम करता है म्यूकस मेम्ब्रेन, यानी जो हमारा ये जो गला है इसमें जो इन्फ्लामेशन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाता है, ये सूजन आ जाती है, ये तो ये इसे भी कम करता है इस क्लास का ड्रग। और जनरली हेल्प, इसका जो हेल्प होता है, मतलब ये जो salt यूज करते हैं, इसका जो एक्शन टाइम है दवा का, जो काम करने का समय है वो तीस मिनट तक होता है, एवरेज टाइम है ये, बाकी पेशेंट पे निर्भर करता है।
इसके अंदर जो दवा यूज किया जाता है उसका डोसेज फॉर्म यानी फिजिकल फॉर्म में, ये टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है मार्केट में, सिरप फॉर्म में और चॉकलेट के फॉर्म में भी बहुत सारा pharmaceutical company pharyngeal demulcent category का जो salt है, इंग्रेडिएंट है, उसे चॉकलेट फॉर्म में भी बनाती है। तो चलिए देखते हैं स्ट्रेप्सिल। ये काफ़ी ज़्यादा फेमस ड्रग है जो कि pharyngeal demulcent है, टैबलेट के फॉर्म में आती है ये, और soothing effect relief for sore throat, हमारे गले में जो घरघराहट होती है उससे ये रिलीफ देता है। स्वेलिंग जो हो जाती है उसको, इन जो सूजन है उसे भी कम करता है और एक लेयर बना देता है हमारे गले में म्यूकस मेम्ब्रेन की तरह। ये सिरप के फॉर्म में भी अवेलेबल है, मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, और चॉकलेट के फॉर्म में भी बहुत सारा pharmaceutical company pharyngeal demulcent को बनाती है। अगर बात करें pharyngeal demulcent के इंग्रेडिएंट के ऊपर तो इसमें आती है lozenges, syrup, glycerine और लिक्विराइस का यूज किया जाता है। lozenges की बात करें तो इसका एक सॉलिड डोसेज फॉर्म में, मतलब सॉलिड ठोस फॉर्म में ये अवेलेबल होती है और इसका जो यूज किया जाता है वो इस पर्पज़ से किया जाता है कि कंटेंट एक्टिव इंग्रेडिएंट्स इसमें होते हैं और फ्लेवर की वजह से भी इसका यूज किया जाता है ताकि अलग तरह के फ्लेवर आए, स्वाद आए। स्वीटनेट मतलब दवा का जो टेस्ट होता है, जो तीखा टेस्ट होता है, उसको मास्क करने में, उसको कवर करने में स्वीटनेट की तरह ये काम करता है और प्लीजेंट टेस्टिंग इसका होता है, ठीक ना। और ये हमारे माउथ में स्लोली डिजॉल्व होते हैं, डिसइंटीग्रेट होते हैं, टूट जाते हैं। जैसे lozenges की बात करें तो सिप्ला कंपनी इस प्रोडक्ट को बनाती है, कॉफ सिल्स के नाम से काफ़ी ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल है और जिंजर या फिर लेमन फ्लेवर में ये अवेलेबल है मार्केट में। जिसका कंपोजिशन की बात करें तो टू फोर डाई हाइड्रोबेंजाइल एल्कोहल के साथ इसमें यूज किया गया है एमाइल मेटासेट्रॉल lozenges, ये यूज किया गया है इंग्रेडिएंट। स्ट्रेप्सिल सिरप मैंने आपके साथ पहले ही डिस्कस किया था। जो नेक्स्ट इसका इंग्रेडिएंट है वो है, जो लास्ट इंग्रेडिएंट था वो है to relief cough, sorry glycerine. तो जानेंगे कि ये pharyngeal demulcent में glycerine का यूज क्यों करते हैं, तो इसका यूज करने का पर्पस यही है कि ये जो रिलीफ देता है हमें कफ से और सोर ऑफ थ्रोट, हमारे जो गले में घरघराहट होती है, खसखसाहट हो जाती है कफ की वजह से, तो इससे ये रिलीफ देता है, आराम दिलाता है। इसी वजह से इसका यूज किया जा सकता है। आप एक प्रोडक्ट देख सकते हैं, केयर प्लस के नाम से ये आती है, मार्केट में अवेलेबल भी है। लिक्विराइस, तो लिक्विराइस का जो यूज किया गया है वो बहुत एक्सपेक्टोरेंट यानी और demulcent की तरह भी ये काम करती है। एक्सपेक्टोरेंट क्लास का जो भी salt होता है फ्रेंड्स, ये करता क्या है कि इसका मेन काम है हमारे स्पुटम, हमारे कफ को बाहर एक्सपेल करना, बाहर निकालना। इस क्लास का जो भी इंग्रेडिएंट होगा एक्सपेक्टोरेंट का, इसका यही काम आती है, ठीक ना।
तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। Thanks for watching my video, thank you. Comment करके ज़रूर बताएं कि कैसा लगा।